अब देखना के है इतने दिनों से सरकार है और सरकार का दावा बड़ा बड़ा है ऐसी सरकार कभी बनी नहीं परधान मंत्री जी भी इस बात का क्लेम करते हैं अमारे अमिद साज जी भी इग्रिह मंत्री हैं वो भी क्लेम करते हैं लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि आतंकबादी घटना हैं जो है वो बिलकुल सुन्य हो जाएं लगातार मने कोई न कोई घटना की ख़बर जो है मिलती रहती है अब देखिए इसके पहले जो है सत्वाल मलिक का जो बयान आया जो पुलाओं के इस हुआ था हमको याद है अच्छी तरह से याद है कि सारी खबरें जो सत्वा आज मांग रहे हैं मौसम खराब है लंबी यात्रा है संको के सिति ठीक नहीं है दिया जाए उसको रिजक्ट किया गया और यह नियम था कि इस तरह का माने कारकेट जब चलेगा उसके आगे आगे उसके आगे एक गाड़ी जाएगी पहले और जो सेंसेटिव पॉइंट काराई जिसमें चालीस हमारे जमान मारे गए वहां कोई इंतजाम नहीं था तो इस सारा सवाल एक डीएसपी का सवाल उठाया था गया था जिसके गाड़ी में आतंक वादी पकड़े गये थे उसका क्या हुआ आज तक पता नहीं है सब लोग जानते हैं यह ऐसे लोगों की कि जमात है भारतिय जोन्तापाटी और आश से जो कुछ भी कर सकते हैं उनके लिए साधन का कोई मतलब नहीं है गांदी कहते थे साधन की प्रभीत्रता उस से इनको कोई मतलब नहीं है हम जो हासिल करना चाहते हैं उसको हम किसी तरह से आसिल कर एंगे दिखाई दे रहा है राहुल गांदी केस में यही है जो वहां जद साब हैं वह जद साब लंबे समय तक अमिट साखेवे मुकदमा के पहर विकार रहे हैं यह जजमेंट आया दूसरे तरफ देखिएगा कि 2002 का जो दंगा हुआ था उसमें माया को नानी जो नरंदर मोधिक सरकार्वा मंत्री थी बाबु वजरंगी जैसे लोग छोड़ दिये गए यह इस्तिय इनलों का कोई लिहाज जो होता है समय धानिक मुल्यों का मने लोक्तांत्रिक मुल्यों का अच्छे बूरे का कोई लिहाज दिया जजमेंट में कुछ है नहीं हमको लगता है कि मामला उपर जाएगा निश्चित रुप से राहूल गांधी को इस मामले में रहत म झालेगी.